दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं? आशा है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, जो वक्त है डरना नहीं है, लड़ना है, मजबूती से लड़ना है बिल्कुल, और ध्यान जरूर रखना है। मैं फिर से आपको थोड़ा सा ध्यान इस तरफ हमेशा लेके आने का कोशिश करूंगा। देखिए, मैं जनरली न्यूज़ देख नहीं पाता हूं और सिर्फ न्यूज़ अगर लेता हूं तो बीबीसी हिंदी न्यूज़ को देखता हूं। बस एक बार दिन में न्यूज़ देख लिया और अंदाज लग जाता है देश में क्या हो रहा है। दोस्तों, मैं फिर से आपको बताना चाहूँगा, कल अमेरिका में लगभग 4200 लोगों की मौत हो गई है एक दिन में इस वायरस के चलते, और ढाई लाख के लगभग में केसेस, शायद उससे ऊपर का ही रिपोर्ट हुआ है। विगत दो दिनों से देख रहा हूँ ना, 4000 से ऊपर लोगों की मौत हो रही है। ये बहुत बड़ा आंकड़ा है। सही पूछे तो हमारे देश में बहुत केसेस कंट्रोल में है, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इसी वक्त ये बीमारी लगभग कुछ दिनों पहले चाइना से निकला था, एक साल पहले, और तीन महीने के अंदर में पूरे विश्व में छा गया था। हम लोग लापरवाह थे। असल में भारत में कुछ एक केस तो जनवरी में ही रिपोर्ट हो गया था, लेकिन मास लेवल पे आते आते और लॉकडाउन होते होते 25 मार्च हो गया था। दोस्तों, सावधानी बहुत ज़रूरी है। दूसरा जो वायरस आया है ना, सुनने में ऐसा आ रहा है समाचारों के माध्यम से, पहले वायरस से वो 70 प्रतिशत ज़्यादा खतरनाक है, तो उससे ज़्यादा संभल के रहने की ज़रूरत है। और सही पूछिए तो लोग अब मास्क नहीं लगाते हैं, बहुत चिंता होती है। आज मैं गया हुआ था डाकघर, बहुत सारा बुक्स था, उसको डाक के द्वारा भेजता हूँ मैं, तो आए दिन डाकघर जाना ही पड़ता है लगभग। तो मैं देख रहा था डाक कर्मी भी कोई मास्क नहीं लगाए हुए थे, कोई नहीं, मैं अकेला था जो एन नाइन्टी फाइव मास्क लगा के वहाँ खड़ा था। और सब लोग मुझसे एक दो लोगों ने टोक भी दिया कि सर अब मास्क क्यों लगाते हैं, वायरस कहाँ है अब। ये अच्छी बात नहीं है। चलिए, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ना, दरअसल इसी वीडियो की मेहरबानी है सही पूछिए तो, कि आज मैं आप लोगों के सामने हूँ, आप लोगों से बात करता हूँ। इस वीडियो को मैंने सबसे पहले अपने चैनल पे अपलोड किया था Bucket Washing Machine का वीडियो। दरअसल 2016 में मैंने इसका काम शुरू किया था और काफ़ी ये चला था और उसके बाद एक वक्त आया, बहुत दिन चलने के बाद इसका जो कैबिनेट जहाँ बनवाता था ना, वो कैबिनेट का जो डाई होता था वो डाई ख़राब हो गया और डाई कोई सस्ता नहीं था, बहुत महंगा था और डाई नया बनवाने के लिए बहुत सोच रहा था। आखिर एक और व्यक्ति के सहयोग से डाई बना और इसकी निर्माण फिर से स्टार्ट हो गई है, इसका प्रोडक्शन फिर से स्टार्ट हो गया। इसके बारे में मैं थोड़ा आपको बताना चाहूँगा। दरअसल हम मुझे याद है जब 6000 सब्सक्राइबर थे ना, ये तब तक लोग इसको जानते थे, लेकिन इधर जितने आप लोग जुटे हैं नए, आप लोग दरअसल इससे परिचित नहीं हैं। देखिए, समझिए तो दो चार कपड़ा धोने के लिए ये बहुत उत्तम मशीन है और कीमत भी कुछ खास नहीं है। मतलब मैं तो यहाँ से 2750 में दे देता हूँ, इंक्लूडिंग कोरियर चार्जेस, जीएसटी, लगभग 400 तो इसके पीछे जीएसटी आ जाता है। और सही पूछे तो ये पाँच मिनट में कपड़ा धोता है, कितनी बड़ी बात है। Washing Machine की कीमत देख लीजिए, 10 से पंद्रह हज़ार और उससे ऊपर तो कोई अंत ही नहीं है। मैं तो एक दिन देख रहा था पचास हज़ार का Washing Machine बिक रहा है, खैर लेने वाले भी हैं। और इसकी कीमत क्या है? इसकी कीमत मात्र सत्ताईस सौ पचास रुपया एक उपभोक्ता के लिए है। और जब इसको कोई बल्क में लेते हैं तो मैं उनको 1900 प्लस जीएसटी में दे देता हूँ। लेकिन बल्क में क्या है कि मिनिमम क्वांटिटी आपको 50 पीसेस का होना चाहिए, और चूंकि बल्क में वो ट्रांसपोर्ट से जाता है तो किसी प्रकार का कोई कोरियर चार्जेस इसमें इंक्लूड नहीं होता है। 1900 प्लस इस पे 18% सरकार का जीएसटी है। सही पूछिए तो इस पे भी वही जीएसटी एप्लीकेबल है जो पंद्रह हज़ार के Washing Machine पे है। मैंने तमाम किताब में एक बात सरकार से बिल्कुल आग्रह किया है, ये आम आदमी से जुड़ा हुआ प्रोडक्ट है। जनरली इसको हॉस्टल के स्टूडेंट लोग बहुत लाइक करते हैं। प्लस जो न्यूक्लियर फैमिली है, जैसे ब-, छोटे बच्चों का कपड़ा फलिया वगैरह धोने के बड़ा यूज़फुल चीज़ है। और सही पूछिए, कपड़ा तो लोग धोने के लिए मंगाते ही थे इसको। सबसे मज़े की बात तो ये लगी कि जब लस्सी बनाने वाले लोग मेरे से इसे मांगने लगे और इससे लस्सी बनाना चालू किए। एक लस्सी बनाने वाले पंजाब के मेरे से तीन-तीन पीस लिए थे। मतलब तब मुझे लगा, मैंने उनसे पूछा कि सर आप तीन पीस क्यों ले रहे हैं? तो उन्होंने बोला भाई मेरी लस्सी की दुकान है, बाल्टी में लस्सी भर के बहुत बड़ा मेरा मतलब ये पीतल का बाल्टी है जिसमें वो लस्सी बनाते थे। और वो उन्होंने देखा, वो बोले कि तो लस्सी फेंटने के काम बहुत अच्छा आएगा।
उसके बाद से मैंने एक दो लस्सी वाले को भी बोल दिया, वो लोग भी मंगा लिए। इसके बाद एक और मज़ा क्या हुआ कि एक दिन मैं इससे खुद ही मसाज कर रहा था, तो पता चला कि इसका एक यूज़ ये भी हो सकता है। मतलब ये थ्री इन वन है। कपड़ा धोने को कपड़ा भी धो देगा, लस्सी भी <laughs> बन जाएगा और सबसे मज़े की बात तो मसाज भी हो जाएगा। ये थ्री इन वन प्रोडक्ट है। देखिए बहुत सिंपल है। इसको क्लैंप के द्वारा देखिए बाल्टी में पानी उतना भर, ये लेवल है, बस उससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है, इतना भी नहीं दे देना है पानी की मोटर में पानी चला जाए, इसलिए कि ये तभी ख़राब होगा जब इसके मोटर में पानी जाएगा। और इसके मैकेनिज्म कुछ नहीं है, इसके अंदर हमने एक कॉपर का मोटर डाल दिया है और उसके स्पीड को स्लो कर दिया है दो चक्री के माध्यम से। इसमें दो दो चक्री इंस्टॉल्ड है और दो बेल्ट लगा हुआ है। अब मोटर ऊपर चलता है, नीचे का चक्री चलता है, बस इतना ही मैकेनिज्म है। और स्पीड को स्लो रखा गया है। और मोटर की भी स्पीड कोई ज़्यादा आरपीएम का मोटर नहीं है, वाटेज कोई खास नहीं, साढ़े तीन सौ वाट है। अब देखिए इसको ऑन करने के बाद ये पानी को रोटेट करता है। अब आप इसमें कपड़ा डाल दीजिए, साबुन, सर्फ जो भी डालना है डाल दीजिए। पाँच मिनट में तो इतना बढ़िया कपड़ा धोता है ये। और सबसे बड़ी समस्या जो कपड़े के साथ होती है क्या है मालूम? वो जो हाथ से ये जो मैं बता रहा हूँ ना रगड़ने वाली बात, इसमें से मुक्ति। बस आपको करना कुछ नहीं है। दूसरे बाल्टी में नॉर्मल वाटर रखिए और इसमें से कपड़ा धोने के बाद उसमें डाल देना है कपड़ा को। अब देखिए अभी ये पानी नाच रहा है, इसके बाद मैंने एकदम सर्फ ब्लू डाला एक चम्मच। अब ये देखिए सर्फ को मिक्स कर दिया। मैंने तो सही पूछिए तो दो तीन शर्ट के बाद जीन्स पैंट भी डाल दिया था, लेकिन सही पूछिए तो ये हल्के फुल्के काम के लिए बहुत लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया कि सर इसमें मैं डबल बेडशीट भी डाल सकता हूँ क्या? भाई इतना इसमें जान नहीं है। ये आपके एक शर्ट पैंट को धोने के लिए बहुत बढ़िया है, बच्चों के छोटे-छोटे कपड़ों को धोने के लिए बहुत बढ़िया है। Washing Machine का एक डीमेरिट तो है कि उसके चक्कर में कपड़ा काफ़ी जमा करके रखना पड़ता है। और उसके बाद सही पूछिए तो आज के डेट में जिस तरह से जगह सिमट रहा है, उतना स्पेस होता नहीं है कि एक Washing Machine का कपड़ा आप बालकोनी में ले जाइए पसारने के लिए या सुखाने के लिए। इसमें क्या है, दो चार कपड़ा गंदा हुआ धो दिए। अब देखिए मैं बार बार बोलता हूँ, ये आम आदमी से जुड़ा हुआ प्रोडक्ट है। अब जिनके पास दो शर्ट या चार शर्ट है उनको तो भाई शर्ट तो तुरंत धोना पड़ेगा और ये पाँच मिनट में धो देगा और उसके बाद शर्ट को धूप में सुखा दीजिए। और आपका Washing Machine के चक्कर में आपका क्या होगा, ये कपड़ा वो कपड़ा सब कुछ जमा करते जाइए और एक बार बहुत स्पेस चाहिए।
इसकी मार्केटिंग अगर ठीक से की जाए ना तो सही पूछे तो ये बहुत काम का चीज़ है। इसका ही मार्केटिंग नहीं होती है। और बहुत लोगों ने अल्मुनियम में मोटर बना के या चाइनीज़ इसका रूपांतरण ले आके इसको बदनाम कर दिया प्रोडक्ट को। अब हम लोग जो बनाते हैं, इसकी मोटर को कॉपर वायर में बनाते हैं और जो इसका जो कोर होता है, वो सीआरसी कोर को मेंटेन रखते हैं। तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, जल्दी ख़राब नहीं होती है। मेरे पास तो इतने लोगों की क्वेरी आती है जो इधर उधर से ऑनलाइन से मंगवा लिए हैं और वो ऑनलाइन वाले बस इसको बेचना जानते हैं और बेचने के बाद सर्विस देना वो नहीं जानते। और सर्विस के लिए जब कॉल किया जाता है तो कोई फ़ोन उठाता नहीं है। ये और सही पूछिए 2016 की बात मैं बता रहा हूँ, आज तक मेरे पास एक पीस कंप्लेन नहीं आया, एक पीस भी। हाँ, एक गुजरात के भाई हैं, उनका कोई प्रॉब्लम हो गया था, शायद मिसहैंडलिंग हुआ था, बेल्ट उसका उतर गया था कि क्या हुआ था उसको, मुझे वही एक कंप्लेन याद है। इसके अलावा आज तक मेरे पास एक भी इसका कंप्लेन नहीं आया। कितनी बड़ी बात है कि ये जा रहा है पाँचवां साल और फाइव इयर्स में किसी प्रोडक्ट में कंप्लेन नहीं आए, मतलब क्या मालूम उस प्रोडक्ट के बनाने वाले का धंधा बंद हो जाएगा। मुझे याद है एक टीवी की कंपनी, नाम नहीं लेना चाहूँगा, उन्होंने ऐसा टीवी बनाया था कि वो खड़ा भी नहीं होता था। अब नतीजा क्या हुआ कि जो एक बार ले लिया वो दोबारा उसको लेने की ज़रूरत नहीं हुई, नतीजा वो कंपनी बंद हो जाएगी। ऐसे ऐसे मतलब अभी एक साल की गारंटी है तो दो चार साल और चल जाए, मतलब सर्विस में आते रहे तो सर्विस सेंटर भी लोग का चलते रहता है। आजकल तो बस यही प्रैक्टिस है कि साल भर का गारंटी दे दो और सामान ऐसा लगाओ कि वो दो साल भी ना चले, ताकि सर्विस सेंटर जिंदा रहे और स्पेयर पार्ट के नाम पे लूटा जाए। अब देखिए, हम लोगों ने इसमें सही पूछिए इसकी बेल्ट की क्वालिटी इतनी बढ़िया रख दी, मोटर इतना अच्छा बनाया कि मोटर हॉट ही नहीं होता है और पाँच मिनट से ज़्यादा इसका रन टाइम है ही नहीं, तो मोटर की लाइफ ऐसा ही इंटैक्ट है। और सही पूछिए, अब कैबिनेट की बात मैं करता हूँ कि इसमें नाइलॉन रेजिन मिक्स करके मैंने कैबिनेट बनवाया था और कैबिनेट का ख़राब होने का फिर कोई क्वेश्चन ही नहीं उठता है। काफ़ी लोगों ने शिकायत की कि जो इधर उधर से ऑनलाइन से लिए थे कि पानी में करंट आ जाता है। अब देखिए, सब कोई नकल करने के लिए भी अकल चाहिए। लोगों ने नकल तो किया लेकिन थोड़ा अकल नहीं लगाया। मैं बोल देता हूँ उसमें क्या अकल था। इसमें एक अर्थ वायर हमने डाला हुआ है मशीन के चारों ओर नीचे तक, जाहिर सी बात है, अगर आप अर्थ वायर डाल दीजिएगा तो पानी में जो भी अगर करंट होगा तो अर्थ हो जाएगा, तो आपको छूने से कोई शौक नहीं लगेगा। लोगों ने कॉपी कर लिया, वो अर्थ वायर डालना छोड़ दिया। आज मैं डिस्क्लोज कर दिया उसकी राज क्या है। सीक्रेट्स ओपन करने में मुझे बहुत मज़ा आता है, सही पूछे तो। इससे बिजनेस कोई ज़्यादा लॉस नहीं होता है। इससे बस एक चीज़ होता है कि अगर और भी भाई लोग अगर इसको बना रहे हैं और उनके अंदर में ये कमी है उनके प्रोडक्ट में, उसको सुधार लें ताकि किसी को करंट कम से कम नहीं मारे। इससे समाज का भला होगा। देखिए, काम कोई भी कीजिए, बिजनेस के द्वारा भी सोसाइटी का, समाज का भला होना चाहिए। और जब आप बिजनेस कोई भी करें और अगर टैक्स पेड करें, टैक्स पे रॉ मटेरियल खरीदें, टैक्स पे सामान को बेचें, तो ये जो टैक्स है ना, ये टैक्स के पैसे से फिर आम जनता में उसको भलाई का काम होगा, देश की अर्थव्यवस्था मजबूत होगी, हमारा सीमा मजबूत होगा। तो कितना बेनिफिट है। अब बहुत लोग दूर दराज गांव में बोलते हैं कि सर यहाँ कौन देखने आता है? सर कोई देखता नहीं है। अब देखिए, मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ। एक बुक, कल की बात है, वो गलत एड्रेस के चलते रिटर्न आ गया। मैंने उसको रीपोस्टेज कर दिया और मैंने उसकी स्लिप को अपलोड कर दिया। ये मामूली गया की बात है। गया मतलब हमारे पटना से सौ सवा सौ किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। और मैंने उन साहब को सूचना दे दी, रसीद भी अपलोड कर दिया, जो उसमें पोस्टेज चार्ज छत्तीस रुपया लगा हुआ था। और देखिए उनकी ईमानदारी देखिए, उन्होंने वो छत्तीस रुपया मेरे को वापस पे कर दिया। तो उस वही बोलता हूँ कि गांव देहात में लोग जब बोलते हैं दूर दराज में कि सर यहाँ कौन देखने आता है, देखिए देखने कोई नहीं आता है, इंसान खुद अपने नज़र में गिर जाता है कि एक तरह की चोरी वो कर रहे हैं। और उस चोरी का नाम मालूम क्या है? वो टैक्स की चोरी है। अरे भाई, खुद कमाइए और दूसरे का भी भला कीजिए। अब देखिए, सही पूछिए तो कितने भी इतिहास में हीरो आए, इवन कि चलिए हम कहते हैं अंग्रेज भी आए, लाख गलत काम किए, लेकिन आज भी जो हमारा पटना कॉलेज है ना, पटना विश्वविद्यालय, वो अंग्रेज का बनाया हुआ है। लाल किला किसने बनवाया? मतलब कितने भी लोग आए, बड़े बड़े चीज को बना दिए, और वो लोग जो बनाए ना, सही पूछे तो आज तक उसमें दरार तक नहीं आया है। मतलब कहीं ना कहीं वो कुछ भला भी किए हैं। अब मुगल काल की देन है ताजमहल, देखिए मुगल काल की देन है। उस ताजमहल को देखने के लिए जब विश्व से पर्यटक आते हैं तो हमारी अर्थव्यवस्था किसी न किसी रूप में मजबूत होती है, चाहे वो विमान के किराए के रूप में हो, चाहे वो रेस्तरा के बिल के रूप में हो, चाहे वो होटल के ठहरने के रूप में हो, कहीं ना कहीं वे अपने करेंसी को हमारे देश में जब खर्च करते हैं तो हमारा करेंसी मजबूत होता है। और आज का कहानी क्या है, आज का सही पूछिए तो मुझे अभी हाल में एक समाचार सुनने को मिला, एक शवदाहगृह गिर गया, बीस पच्चीस लोग मर गए, जबकि उसकी निर्माण अभी हालिया हुई थी। और वो एक वो सब जमाने का इमारत बना हुआ है जो आज तक उसमें दरार तक नहीं आया। सोचिए, ये ईमानदारी बहुत ज़रूरी है। अगर वो ईमानदारी आज भी बढ़ती जाए तो भारत वापस वो सोने की चिड़िया हो जाएगी और रुपया डॉलर फिर से बराबर हो जाएगा। चलिए वीडियो को यहीं तक रखते हैं। दोस्तों, मैं जाते जाते आपको एक चीज़ फिर से बताना चाहूँगा। काफ़ी लोग अब व्यवसाय में आ रहे हैं। मुझे बस इसी चीज़ से पता चल रहा है, जब इतने लोग मेरा, अभी तो मैंने पांच किताब निकाल दिया मैंने, पांच बिजनेस के ऊपर में। अब आज ही की मैं बात बता रहा हूँ, पंखे का वाइंडिंग करने का दो लोगों ने नया काम डाल दिया। और नया काम कैसे डाला, उन्होंने सिर्फ मेरे किताब को मंगाया था वाइंडिंग डेटा का, और उस किताब में जो वाइंडिंग मशीन बनाने वाले हैं उसका नंबर भी मैंने डाला है, जो मशीन बनाते हैं। और उन्होंने उनसे मशीन की बात की और वे अपने माने बेरोजगार थे, उनका जॉब चला गया था, उन्हें ये काम पसंद आया और उन्होंने पंखे के वाइंडिंग का काम को डाल दिया। और आज मुझे खुशी खुशी फ़ोन किए कि सर ये आपके बुक की मेहरबानी है कि मैं आज फिर से काम में आ गया हूँ। मैंने उनसे पूछा क्या कोरोना जब ख़त्म हो जाएगा तो आप वापस काम में जाएंगे? तो उनका सीधा जवाब था, नहीं सर, कभी नहीं, इस जन्म में मैं अब कभी नौकरी नहीं करूँगा। हमने क्यों? उसमें तो अच्छा था ना, आपको महीने के अंत में फिक्स्ड सैलरी मिलती थी। नहीं सर, वो आठ दस हज़ार रुपया से क्या होगा, एक पंखा वाइंड करूंगा चार सौ रुपया कमाऊंगा, क्या जाता है कॉपर में। कॉपर तो समझिए कि जो जल के आता है कॉपर, उसमें आधा ही पैसा लगता है, पचास साठ रुपया और लगता है, और फिर से वो वाइंड हो जाता है। मतलब सीजन में अगर दस पंखा भी उनके पास आ गया वाइंडिंग करने के लिए, तीन सौ रुपया अगर हर एक पंखे में आ रहा है, एक दिन में तीन हजार रुपया कोई कम नहीं होता है। जरा सा हिसाब लगाइए, तीन हजार रुपया रोज, लाख रुपया महीना हो जाएगा। चलिए कितना भी खराब हो, पच्चीस हजार तो होगा।
वो तो आठ हज़ार रुपया में काम कर रहे थे, उसमें से वो खा भी रहे थे और परिवार को भेज भी रहे थे, क्या बचेगा? इसीलिए मैं कहता हूं बिजनेस में आइए, व्यापार में आइए। चलिए कल फिर चर्चा करूंगा व्यापार की बात में, थोड़ा सा मैं बताऊंगा कल बिल्कुल नए लोग काम की शुरुआत कैसे करें। ये बहुत बड़ा प्रश्न है। काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि सर बिजनेस कैसे शुरू करें। कल चर्चा करूंगा, कल बिल्कुल कनेक्ट होइएगा। रात नौ दस बजे तक वीडियो अपलोड हो जाएगा, जरूर देखिएगा कल का व्यापार की बात। तब तक के लिए अपने दोस्त Sanjeev Verma को विदा कीजिए। सुरक्षित रहिए, मास्क लगाइए, डिस्टेंस मेंटेन कीजिए, ठगों से सावधान रखिए और हक की लड़ाई को बिल्कुल लड़िए। कभी भी डर से डरिएगा मत, डर से हिम्मत से काम लीजिए, डर खुद ही डर जाएगा। शुभ रात्रि, नमस्कार। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।